यहेच केल भविश्वक्ता के पुस्तक अध्याय 25 यहोवा का यह वचन मेरे पास पहुचा, हे मनुश्य के संतान, अमोनियों की ओर मुह करके उनके विशे में भविश्वानी कर, उनसे कह, हे अमोनियों, परमेश्वर यहोवा का वचन सुनो, परमेश्वर यहोवा यो कहता है, कि तुमने जो मेरे पवित्र स्थान के विशे जब वह अपवित्र किया गया, और इस्रायल के देश के विशे जब वह उजड़ गया, और यहुदा के घराने के विशे, जब वे बंधुवाई में गये, अहां अहां कहा, इस कारन देखो, मै मैं तुझको पुर्वियों के अधिकार में करने पर हूँ, और वे तेरे बीच अपनी छावनिया डालेंगे, और अपने घर बनाएंगे, वे तेरे फल खाएंगे, और तेरा दूथ पीएंगे, और मैं रब्बा नगर को उटो के रहने, और अमोनियों के देश को भेड़ बक देश के कारण ताली बजाई और नाचे, और अपने सारे मन के अभिमान से आनंद किया, इस कारण देख, मैंने अपना हाथ तेरे उपर बढ़ाया है, और तुझको जाती-जाती की लूट कर दूँगा, और देश-देश के लोगों में से तुझे मिठाऊंगा, और देश- यो कहता है, मोअब और सेर जो कहते हैं, देखो, यहुदा का घराना और सब जातियों के समान हो गया है, इस कारण देख, मोअब के देश के किनारे के नगरों को बेत्शिमोत, बालमोन और किरिया तैम जो उस तेश के शिरोमनी है, मैं उनका मार्ग खोल कर उन्हें अम्मोनियों पर चढ़ाई करे, और मैं अम्मोनियों को यहां तक उनके अधिकार में कर दूँगा, कि जाती जाती के बीच उनका समरन फिर न रहेगा, और मैं मोअब को भी दंड दूँगा, और वे जान लेंगे कि मैं यहवा हूँ, परमिश्वर यहवा यो भी कहता है, एदोम ने जो यहुदा के घराने से पल्टा लिया, और उनसे बदला लेकर बड़ा दोशी हो गया है, इस कारण परमिश्वर यहवा यो कहता है, मैं एदोम के देश के विरुद्ध अपना हाथ बढ़ाकर, उसमें से मनुष्य और पशु दोनों को मिटाऊंगा, और तेमा इसरायल के दोरा एदोम से अपना बदला लूँगा, और वे उस देश में मेरे कोप और जलजला हट के अनुसार काम करेंगे, तब वे मेरा पल्टा लेना जान लेंगे, परमिश्वर यहवा की यही वानी है, परमिश्वर यहवा यो कहता है, क्योंकि पलिष्टी लोगों पल्टा लिया, परन अपनी युग युग की शत्रता के कारण अपने मन के अभिमान से बदला लिया, कि नाश करें, इस कारण परमिश्वर यहवा यो कहता है, तेख मैं पलिष्टियों के विरुद्ध अपना हाथ बढ़ाने पर हूँ, और करेतियों को मिटा डालूंगा, और समुद्रतीर के बचे हुए रहने वालों को नाश करूंगा, और मैं जलजला हट के साथ मुकदमा लड़कर उनसे कड़ाई से पल्टा लूँगा, और जब मैं उनसे बदला ले लूँगा, तब वे जान देंगे कि मैं यहवा हूँ.